Okay, so it is the lecture regarding the quality control. Okay, so QC, अगर हम QC को देखें तो इसको हम बोलते हैं quality control, ठीक है। कोई भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में कोई भी अगर प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है, तो वहाँ पे सबसे जो नेसेसरी चीज़ है वो quality control को मेंटेन करना, ठीक है। Quality control, सपोज that आपने पैरासीटामॉल बनाया, क्या बनाया? पैरासीटामॉल आपने टेबलेट बनाया, ठीक है। तो उस टेबलेट की मैन्युफैक्चरिंग में, ठीक है, टेबलेट की मैन्युफैक्चरिंग में क्या-क्या आपने रॉ मटेरियल यूज़ किया, क्या-क्या आपने कंटेनर यूज़ किया, उसको लेबलिंग मटेरियल क्या-क्या यूज़ किया, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम किस में पढ़ेंगे? Quality control में, ठीक है, कि उन चीज़ों की क्वालिटी कितनी अच्छी रही है, ठीक है, उस पर डिपेंड है कि आपका प्रोडक्ट जो पैरासीटामॉल की प्योरिटी है वो कितना ज़्यादा हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम किस में पढ़ेंगे? Quality control में, ठीक है। तो quality control सबसे पहले जो मैंने यहाँ मेंशन किया है quality control में, तो अगर आप देखोगे इसमें मैंने यूज़ लिखा है प्रोसेसिंग, ठीक है। तो प्रोसेसिंग में क्या होता है, आपने जो रॉ मटेरियल यूज़ किया, ठीक है, रॉ मटेरियल जैसे पैरासीटामॉल डायरेक्ट आपने सपोज पैरासीटामॉल का स्ट्रक्चर कुछ कुछ मान सपोज that कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो इसमें स्टार्ट रॉ मटेरियल कौन कौन से लगे होंगे, कुछ फिनॉल लगा होगा और कुछ इस मॉइटी के लिए स्टार्टिंग मटेरियल यूज हुआ होगा, ठीक है। तो उसमें क्या है, रॉ मटेरियल जो आपने यूज़ किया, ठीक है, रॉ मटेरियल जो यूज़ किया, जो भी आपने कंटेनर यूज़ किया, क्या यूज़ किया, कंटेनर जो भी यूज़ किया, लेबलिंग मटेरियल मतलब जो रैपर यूज़ किया, वो सारी चीज़ें किसके द्वारा ए, मतलब अप्रूव की जाती है, वहाँ का जो QC हेड होता है, मतलब quality control का जो हेड मेंबर होता है, वो सारी चीज़ों को देख के फिर आपको प्रोवाइड करता है इन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, ठीक है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट मतलब जहाँ पे आपका ये चीज़ें बनती हैं, ठीक है, वहाँ पे वो रॉ मटेरियल देख के अच्छे से देखेगा कि कोई उसमें मतलब डिफेक्ट तो नहीं है, प्योर है कि नहीं है, कंटेनर जो यूज़ करे वो बिल्कुल क्लीन है कि नहीं है, लेबलिंग मटेरियल जो यूज़ कर रहे हैं वो क्लीन है कि नहीं है, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है QC हेड पे, ठीक है। वो सारी चीज़ें पहले देखेगा अच्छे से, फिर उन चीज़ों को प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में भेजेगा, कहेगा कि आप ये चीज़ें को यूज़ करो, ठीक है, ये चीज़ें में कोई इम्प्योरिटी नहीं है और सारी चीज़ें फेवरेबल हैं किसको बनाने के लिए, पैरासीटामॉल को बनाने के लिए, ठीक है। तो ये प्रोसेसिंग मतलब इसमें ये चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है। तो quality control में ये चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट हैं। सेकेंड चीज़ है level of microbial contamination of raw material is limited. मतलब क्या है, माइक्रोबियल कंटेमिनेशन, माइक्रोबियल, हम जब भी माइक्रोबियल कंटेमिनेशन की बात करेंगे तो आपको पता है, आपने पढ़ा होगा स्टेराइल कंडीशन मेंटेन करना, ठीक है। मतलब उसमें क्या है, हम माइक्रोबियल कंटेमिनेशन को रोकते हैं, स्टेराइल मतलब बिल्कुल फ्री कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो भी आप यूज़ कर रहे हो रॉ मटेरियल कंटेनर, ठीक है, इन सब चीज़ें कैसा होना चाहिए, स्टेराइल होना चाहिए, ठीक है। मतलब वहाँ पे level of microbial contamination of raw material is limited, ठीक है। मतलब लेवल ऑफ माइक्रोबियल कंटेमिनेशन, वहाँ पे कंटेमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है, मतलब स्टेराइल चीज़ें होनी चाहिए। अगर नहीं है then impurity आ जाएगी आपकी प्रोडक्ट में, ठीक है।
सेक-, थर्ड पॉइंट है only sterile water और freshly prepare distil water is needed, ठीक है। स्ट्राइल वाटर आपको पता है, स्ट्राइल वाटर मतलब माइक्रोबियल फ्री होना चाहिए। फ्रेशली प्रिपेयर्ड डिस्टिल वाटर की बात करते हैं तो मतलब क्या है, फ्रेशली प्रिपेयर्ड डिस्टिल वाटर मतलब क्या है, वो बिल्कुल आयंस फ्री होना चाहिए। आपका जो भी वाटर है एच टू ओ, अगर आपने सी वाटर में देखा होगा तो उसमें क्या होता है एन ए सी एल का, तो ये सारे आयंस उसमें क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, सोडियम, ये सारी चीज़ें उसमें नहीं होना चाहिए। मतलब क्या है, केवल आपका एच टू ओ ही होना चाहिए, ठीक है। तो ये होता है आपका डिस्टिल्ड वाटर, ठीक है। तो डिस्टिल्ड वाटर हम फ्रेशली प्रिपेयर्ड डिस्टिल्ड वाटर इसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। Next one is product, product formula, storage condition and shelf life assignment require prior QC approval, ठीक है। तो प्रोडक्ट फार्मूला, ठीक है, आपके प्रोडक्ट का फार्मूला क्या है, स्टोरेज कंडीशन किस कंडीशन में आप स्टोर कर रहे हो, सेल्फ लाइफ असाइनमेंट कितना है, रिक्वायर प्रायर QC अप्रूवल, ये सारी चीज़ें QC डिपार्टमेंट के हेड के द्वारा देखी जाती हैं, ठीक है। कहीं फार्मूला तो नहीं गलत है, अगर फार्मूला गलत है then आपका पूरा जो आप बना रहे हो वो वही गलत हो जाएगा, ठीक है। स्टोरेज कंडीशन ऐसा तो नहीं है आप एयर ए, कोई ए, मतलब, ए, ऑक्सी, मतलब एयर के प्रेजेंस में एक प्रोडक्ट ऑक्सीडाइज हो रहा है तो वहाँ पे ऑक्सीजन को प्रिवेंट करना तो आप स्टोरेज कंडीशन मेंटेन करोगे, सनलाइट को प्रिवेंट करोगे, ठीक है। सेल्फ लाइफ असाइनमेंट, उसका सेल्फ लाइफ कितना है, कितने टाइम तक वो एक्सपायरी होगी, ठीक है, कितने टाइम तक वो एक्सपायरी हो जाए, उस टाइम लिमिटेशन के अंदर हमें उसको स्टेबल रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम QC में ही देखते हैं, ठीक है। अब है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट आप मैन्युफैक्चर कर रहे हो, हम फॉर एग्जांपल पैरासीटामॉल ही ले रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक एसओपी होता है कि आप एक ग्राम फिनॉल लोगे, ये माइटी लोगे, एक ग्राम ये एसिटिक एनहाइड्राइड लोगे सी एच थ्री सी ओ को जोड़ने के लिए, और उसमें बहुत सारी रिएक्शन कंडीशन है। तो ये सारी चीज़ों को हम किस में लिखते हैं, एक उसका एसओपी होता है, एक मेथड होता है, इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, ठीक है, एंड बेटर डॉक्यूमेंट्स। तो उसका एक एसओपी होता है कि जब ये प्रोडक्ट बनाओगे तो उसकी एसओपी को मेन आप फॉलो करोगे, अगर उसकी एसओपी को फॉलो नहीं कर रहे हो then आपका प्रोडक्ट गलत बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाता है, ठीक है। The second one is mixing should, should be homogeneous. आप जो भी मिक्सिंग कर रहे हो वो होमोजीनस होना चाहिए, मतलब एक समान होना चाहिए। जो भी आप, जैसे आपने होमोजिनाइजेशन के लिए बहुत सारे मेथड्स इंस्ट्रूमेंट यूज होते थे, तो यहाँ पे आपको होमोजीनस मिक्सचर यूज़ करना है, मतलब पार्टिकल साइज एक समान होना चाहिए किसका, जो रॉ मटेरियल है, ठीक है, distributed into individual container constitution the batches. Batches मतलब क्या है, जैसे एक आपका ग्लास आरबी ले रहा राउंड बॉटम फ्लास्क, ये बैच इस तरह के बैच बहुत सारे बैच हैं। एक बैच में एक, एक ग्राम पैरासीटामॉल बना, दूसरे में एक ग्राम पैरासीटामॉल, तीसरे में एक ग्राम पैरासीटामॉल, तो तीन ग्राम पैरासीटामॉल बना, तो एक को हम बैच बोलते हैं यहाँ पे, ध्यान रखना है, ठीक है। तो mixing should be homogeneous, distributed into individual container, constitution the batch, ठीक है। Properties should be same for each batch, मतलब इसमें प्रॉपर्टीज मतलब जो भी आप रॉ मटेरियल यूज़ कर रहे हो सब समान होने चाहिए, ऐसा नहीं कहीं इम्प्योरिटी हो जाए तो वो बदल जाए, ठीक है। Next one is product will be free from inessential material should be homogeneity, मतलब क्या है, आपके जो भी आपके, आपके जो भी, आपके जो भी प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, वो कैसे हो जाए, free from inessential, inessential material. मतलब क्या है, जो भी आप मटेरियल यूज़ कर रहे हो वो बिल्कुल प्योर होना चाहिए, ठीक है, इसको बोलते हैं उसमें कोई इम्प्योरिटी नहीं होना चाहिए और एक समान होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है accuracy of labelling should be check. जब प्रोडक्ट बन जाता है तो हमें ज़रूरत होती है उस पर लेबलिंग करने के लिए, और सब में लेबलिंग सेम होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी में कंपोनेंट ज़्यादा हो जाए, तो उसमें एक्यूरेसी रखना मतलब क्लियर तरीके से एक समान चीज़ें होनी चाहिए लेबलिंग में, ठीक है। Equipments and work area should be clean. आप जहाँ पे आपके जो भी इक्विपमेंट्स हैं, जैसे आपने आरबी ग्लास वेयर्स लिया, स्पेचुला लिया, ठीक है, ये सारी चीज़ें जिससे आप प्रोडक्ट निकालोगे, तो ये सारे इक्विपमेंट्स हैं जो भी आप कंटेनर ले रहे हो। Equipments and work area, work area जहाँ पे आप काम कर रहे हो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, वहाँ पे कोई इम्प्योरिटी नहीं होना चाहिए, क्योंकि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्या होता है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका क्लीन। आपको जो भी वर्क एरिया है बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। कोई भी अगर आपका हेयर का एक पार्टिकल, हेयर का पार्ट गिर गया कोई ड्रग में, तो वो फिर दिक्कत कर जाएगा, आपके पेट में जाएगा। कोई भी पेशेंट अगर लेगा तो उसके पेट में जाएगा, तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मतलब ड्राबैक्स काज कर सकता है, मतलब हार्मफुल इफेक्ट काज कर सकता है, ठीक है। Product will be free from inessential हो गया है। Batch document should be same for all batches. Batch ये आपका बैच है, इसमें एसओपी आपने अप्लाई किया कि इतने ग्राम ये डालना, इतने ग्राम ये डालना है, तो सब में एक समान होना चाहिए। तो batch document should be same for all batches, ठीक है। If variable, अगर ऐसा नहीं है किसी में कम ज़्यादा हो गया तो आपका प्रोडक्ट ये पैरासीटामोल ना बनेगा, ठीक है। अगर बनेगा तो उसका यील्ड इसमें हंड्रेड परसेंट आएगा, इसमें फिफ्टी परसेंट आएगा। तो ये चीज़ें वहाँ पे हमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने पढ़ा QC में, quality control में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हमने जिस तरह से लिखा है, आप अपने आपको इस तरह से समझ में आए तो इस तरह से लिखो, या छोटे-छोटे पॉइंट बना के भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हो मेरे से, ठीक है। So thanks for watching this video. Okay okay so in this lecture will describe the bulk concentrates, ठीक है। तो बल्क कंसनट्रेट में सबसे पहले हम जो देखेंगे आइदर लिक्विड और सेमी सॉलिड, दो टाइप के आपका बल्क कंसनट्रेट्स होते हैं। कंसनट्रेट मतलब क्या है, जो भी आपका मटेरियल है वो आइदर लिक्विड होगा या उससे लिक्विड से थोड़ा सॉलिड नेचर हो सकता है, उसको हम सेमी सॉलिड बोल सकते हैं, फुल्ली सॉलिड नहीं, सेमी सॉलिड, ठीक है। तो आइदर ये it may be liquid, either वो लिक्विड होगा या सेमी सॉलिड होगा, ठीक है। एग्जाम्पल्स अगर हम लिक्विड की बात करते हैं, एग्जाम्पल्स अगर हम लिक्विड की बात करते हैं तो इसमें कौन-कौन से आएंगे, सिरप्स आएंगे, एलिक्सिर्स आएंगे, ठीक है। अगर हम वही चीज़, अ, अ, दूसरी चीज़ में अगर हम सेमी सॉलिड के एग्जाम्पल्स देखते हैं तो सेमी सॉलिड के एग्जाम्पल्स कौन-कौन से होंगे, इमल्सन्स होंगे और जेलीज होंगे, ठीक है। तो लिक्विड के एग्जाम्पल्स क्या हैं, सिरप्स और एलिक्सिर्स हैं। सेमी सॉलिड के अगर हम देखते हैं एग्जाम्पल्स तो इमल्सन और जेलीज हैं, ठीक है। सपोजिटरीज, ऑइंटमेंट्स भी एग्जाम्पल्स आप सेमी सॉलिड के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल्स लिक्विड और सेमी सॉलिड के इसलिए मेंशन कर दिया है कि आपको पता चले कि what is the liquids and what is the semi solids, okay. तो नेक्स्ट है हम इनके सॉल्यूशंस कैसे बनाएंगे। ये तो बात हमने कर लिया लिक्विड्स और सेमी सॉलिड की, ठीक है। अब यहाँ पे जो मेन चीज़ है आपका कि हम <laughs> मेन चीज़ क्या है कि सॉल्यूशंस उनके हम कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो सॉल्यूशंस कैसे बनाएंगे, डिजॉल्विंग वाटर सॉल्युबल इंग्रेडिएंट्स, किसमें हम डिजॉल्व करेंगे, वाटर सॉल्युबल इंग्रेडिएंट्स, मतलब वाटर होगा प्लस कुछ इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट्स होंगे जो वाटर में सॉल्युबल होंगे, ठीक है। प्लस उसमें और हम क्या और हम क्या ऐड करेंगे, सॉर्बिटाल ऐड सॉर्बिटाल ऐड करेंगे और क्या ऐड करेंगे, पैराबेंस ऐड करेंगे, ठीक है। तो water soluble ingredients plus sorbitols plus parabens और कुछ उसमें फ्लेवरिंग एजेंट्स ऐड करते हैं कि आपका जो भी सोल्यूशंस बने, क्योंकि सोल्यूशंस आइदर सिरप बनेगा या एलिक्सर बनेगा जिससे पेशेंट आसानी से ले सकते हैं, उसके लिए हम फ्लेवर यूज़ करते हैं, क्योंकि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं वो मोस्टली क्या होते हैं, कड़वे होते हैं, ठीक है, कड़वे या बिटर इन टेस्ट, ठीक है। तो इसलिए हम उसको फ्लेवर को उसको मास्क करने के लिए फ्लेवरिंग एजेंट्स यूज़ करते हैं कि कोई भी पर्सन ईजिली ले ले उसको, ठीक है। तो यहाँ पे फिर क्या किया हम इसको एक मिक्सिंग मतलब इंस्ट्रूमेंट्स होता है उसको होमोजेनाइज करके मिक्स करेंगे, प्रोडक्ट्स ऑफ डिफरेंट कंसनट्रेट्स वहाँ पे तैयार हो जाएंगे आपके। और फिर उसको हम जो storage condition should be maintain, मतलब जो भी जैसे आप सिरप बना रहे हो तो उसका सिरप का एक वन ईयर तक सपोज एक्सपायरी है, तो उसके अंदर हम कुछ बफर्स यूज़ करते हैं कि उसका पीएच मेंटेन रहे, कुछ उसमें एंटीऑक्सीडेंट यूज़ करते हैं कि उसका फ्री रेडिकल्स जो भी बने वो डिस्ट्रॉय हो जाएं, अदरवाइज़ आपका सिरप के इंग्रेडिएंट को ख़राब कर देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम किसमें यू मतलब इसमें स्टोरेज कंडीशन स्टोरेज कैसे कर, करेंगे उसको हम मेंटेन करेंगे। दूसरा है प्रोडक्ट्स ऑफ डिफरेंट कंसनट्रेट्स, यहाँ पे जो ये आपने मिक्स किया उससे क्या होंगे, तैयार क्या होंगे, प्रोडक्ट्स ऑफ डिफरेंट कंसनट्रेट्स के मटेरियल तैयार होंगे, ठीक है। फिर हम उसकी लेबलिंग कर देंगे कि लेबलिंग कर देंगे कि आपका कौन, कौन सा प्रोडक्ट है, कि आप इलेक्जिर बना रहे हो तो इलेक्जिर का कंपोनेंट उसमें इंग्रेडिएंट्स यूज़ करोगे, एक्सपायरी डेट, बहुत सारी चीज़ें हैं वो मेंशन करोगे, वो सारी चीज़ें किस में आएंगे, लेबलिंग, ठीक है। तो ये सारी के मतलब इनको हम बोलते हैं बल्क कंसनट्रेट्स, ठीक है। पहले आपको पता होना चाहिए कि बल्क कंसनट्रेट्स क्या होते हैं, देन आपको ये पता होना चाहिए कैसे उसको बनाते हैं, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं तो लिक्विड लिक्विड ऑरल्स की बात करते हैं, ठीक है। लिक्विड ऑरल्स आपको पता है कि सुटेबल फॉर who those, यहाँ पे लिक्विड ऑरल्स हम ऑरली ड्रग्स की बात करेंगे पहले, ठीक है। वो कैसी होंगी, लिक्विड इन नेचर होंगी, ठीक है। तो suitable for those who can not swallow solid doses form and undergo rapid absorption, ठीक है। मतलब क्या है, कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जो सॉलिड डोजेस फॉर्म को ईजिली सॉल्व नहीं कर पाते, ईजिली नहीं ले पाते हैं और उनमें एब्जॉर्प्शन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एंड अंडरगो रैपिड एब्जॉर्प्शन, तो लिक्विड का absorption as compare to solid ज़्यादा होगा, ठीक है। तो हम इस चीज़ को रोकने के लिए कि कैन not सॉलो, जो सॉलिड डोजेस फॉर्म ईजिली नहीं ले पा रहे उनके लिए हम लिक्विड चीज़ें तैयार करें, लिक्विड ऑरल्स तैयार करें जो एब्जॉर्प्शन इनका ज़्यादा हो, ठीक है। क्लासिफिकेशन में अगर हम बात करते हैं तो उसमें दो क्लासिफिकेशन है, मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म और बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म, ठीक है। तो मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में क्या क्या आपका आएगा, मिक्सर, सिरप्स एंड इलेक्सर्स आएगा। बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में क्या आएंगे, सस्पेंशन और इमल्सन्स आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म ध्यान रखना है कि इसमें मिक्सर, सिरप और इलेक्सर्स ये चीज़ें आएंगी। बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में क्या आएंगे, सस्पेंशन और इमल्सन्स आएंगे, ठीक है। एडवांटेज की अगर हम बात करें तो इनका रैपिड एब्जॉर्प्शन होगा, can be used at dry irrigant, substance of bromides, iodides इसमें आते हैं, ईजिली एडमिनिस्टर्ड इन्फेंट्स, ठीक है। प्रोवाइड यूनिफॉर्म डोजेस, ठीक है, हम क्या उनको यूनिफॉर्म डोजेस दे सकते हैं। Doses can be easily varied, आप हाफ टेबलेट मतलब हाफ स्पून भी दे सकते हो, फुल स्पून भी दे सकते हो, तो इस तरह से उनके जो डोजेस हैं उसको हम वेरी कर सकते हैं। कैन डिलीवर्ड हाइग्रोस्कोपिक ड्रग्स, जो आपका वाटर को जो एब्जॉर्ब करने वाली ड्रग्स हैं उनको भी हम डिलीवर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे इसकी चीज़ें के एडवांटेज हैं, ठीक है। डिसएडवांटेज ये थोड़ा लेस स्टेबल होते हैं, greater risk risk for bacterial infection, इसमें इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इनका जो डिग्रेडेशन रिस्क ज़्यादा होता है, मतलब ब्रेक जल्दी हो जाते हैं chemicals due to good flavouring infant children. ये अगर आप इसका जो फ्लेवर है अच्छा होने के कारण कभी-कभी क्या होता है, जो आपके चिल्ड्रन जिनको आपको देना है मेडिसिन वो ज़्यादा अमाउंट में ले लेते हैं, ठीक है। कैन टेक लार्ज डोजेस, ठीक है, मतलब ज़्यादा अमाउंट में ले लेते हैं। मैन्युफैक्चरिंग ऑफ लिक्विड ऑरल्स, मतलब क्या है, कैसे हम मैन्युफैक्चर करेंगे, तो इन इसमें एक एक्ट है 1945 में दिया गया, इसको शुड भी मतलब उनके अकॉर्डिंग मतलब कंपाइल होना चाहिए। कोई भी इंडस्ट्री अगर इस टाइप के लिक्विड ऑरल्स बना रही है तो उसको कंपाइल किसके अकॉर्डिंग करना चाहिए, should be com should be compiled with facilities and requirement of schedule M and N of Drug and Cosmetic Act 1945। तो इनमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन थे, वो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री जो भी लिक्विड ऑयल्स बना रही है उसको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। फिर क्या है, कुछ इंटरनल लिक्विड्स होते हैं जैसे ऑरल सोल्यूशन, इलेक्जिर्स, एक्सटर्नल में क्या लिनिमेंट्स एंड लोशंस। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं इंटरनल लिक्विड्स और एक्सटर्नल लिक्विड्स के। तो ये सारी आपकी चीज़ें लिक्विड ऑरल्स की हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि इसमें आपका जो मेन इंपॉर्टेंट है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ लिक्विड ऑरल्स, आप कैसे किस एक्ट के द्वारा बना रहे हो, ठीक है। और तो आपको और ऑरली ऑरल्स ड्रग्स के बारे में पता ही है, ठीक है। तो सबसे मेन चीज़ आपका ये पॉइंट मेन है, ठीक है। और इंटरनल लिक्विड्स क्या होते हैं, एक्सटर्नल लिक्विड्स क्या होते हैं, ये इन चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका ओवरऑल ये लेक्चर ख़त्म होता है यहाँ पे। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे जो भी है।